This is the beginning of India's new imperialism.
UPI की धूम जो है वो पूरी दुनिया में मच रही है।
इंडिया अपनी डिजिटल कनेक्टिविटी जो है उसको श्रीलंका और मॉरिशस तक लेके जा रहा है।
Modi wants to make India a chip making super power.
नाजरीन, जब से इलेक्शंस हुए हैं एक मुतनाज़ सी सूरत हाल पैदा हो रही है, हो गई है।
और इंडिया का UPI सिस्टम जो है वो श्रीलंका के अंदर लॉन्च हो रहा है और इसी तरह मॉरिशस में भी लॉन्च हो रहा है।
लेकिन इसके पीछे एक चीज है, सिर्फ एक चीज है, नेशनलिज्म है, उसके पीछे प्राइड है। चीमा
भारत के नारे लगा रहे हैं, ये गद्दार हैं।
अच्छा, गद्दार है।
हाँ, ये जी ये ये गद्दार हैं, ये गद्दार हैं, के गद्दार हैं, क्योंकि हम मुसलमान जो है ना, हम किसी को दोस्त नहीं बना सकते हैं।
हम डिसाइड करेंगे। अगर वो अपने मुल्क
पाकिस्तान में और हम में यही फर्क है, हमारे लिए देश पहले है, आपके लिए रिलीजन पहले है।
अब इंडिया जो है, जब वो इंडियंस जाएंगे श्रीलंका या इंडियंस जाएंगे मॉरिशस, तो उनको कोई परेशानी की बात नहीं होगी।
आपको लश्कर तैयबा का पता है?
हाँ जी पता, अल्हम्दुलिल्लाह पता है। मेरा भाई उसमें ट्रेनिंग करके आया। मुझे हाँ जी, मेरा छोटा जी
अरे क्या बात कर रहे हो? लश्कर तैयबा में सारी दुनिया की अब आर्मी ढूंढ रही है लश्कर तैयबा वालों को।
वो को अल्लाह ढूंढे, हम लोग सामने हैं। मुसलमान कभी किसी से डरता नहीं, अगर दिल में जज्बा हो ना इस्लाम का, वो डरता नहीं।
एक तो पहले ये है कि भारत जो है वो अपना जो डिजिटल पेमेंट सिस्टम है UPI, उसको श्रीलंका, मॉरिशस और फ्रांस और बहुत सारे मुल्कों के के साथ वो इंगेज कर रहे हैं। It means के वो तो एक अपना पैरेलल, जिसे वो कहते हैं ना, अपने लोगों के लिए सिस्टम क्रिएट कर रहे हैं कि उनको किसी किस्म की अब जिस मुल्क में भी जाएंगे वो समझें अपने मुल्क के अंदर ही बैठे हुए हैं। लेकिन तारड़ साहब, पाकिस्तान के अंदर ये जो इलेक्शंस वाली स्टोरी हमारी बनी है, ये बताएं कि हम इलेक्शन से पहले ठीक थे कि इलेक्शंस के बाद ठीक है? ये 2013 रिपीट हो रहा है। 2013 के बाद आपको याद है कि क्योस हुआ था, इमरान खान ने धरने शुरू कर दिए, जुलूस शुरू कर दिए। अभी भी वही सिचुएशन आ रही है। वो कह रहे हैं जी ये सारे जो रिजल्ट हैं वो गलत हैं, हमें ज़्यादा वोट पड़े हैं, हम इंडिपेंडेंट हैं, हमें हम हुकूमत बनाएंगे। सीटें उनकी कोई पचासी नब्बे के करीब हैं, हुकूमत वो बनाना चाहते हैं मरकज़ में। आपको लगता है कि हम एक नए क्राइसिस में जाने वाले हैं, क्योंकि एक पॉलिटिकल डेडलॉक भी है, धरने भी चल रहे हैं, मार कुटाई भी हो रही है और जो आर ओज हैं, रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफ्तरों के बाहर प्रोटेस्ट हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, हम किधर जा रहे हैं इस इलेक्शंस के बाद? लगता है कि मुश्किलात बढ़ रही हैं रियासत के लिए।
चीमा साहब, मैं सबसे पहले तो खैर भारत के UPI से मैं बात उस पर करना चाहूंगा। मैं मुझे अभी तक वो चीज नहीं भूली जब मोदी साहब एक इंटरनेशनल कैंपेन पर निकले थे, जिस सिलसिले के अंदर वो अमेरिका आए, फिर फ्रांस गए, फिर उसके बाद वो मिडल ईस्ट गए। उसके अंदर UPI एक वेरी इंपॉर्टेंट था, उनकी अपनी करेंसी को प्रमोट करना वेरी इंपॉर्टेंट था। फिर दूसरा उनका सबसे बड़ा टारगेट था अपने डायस्पोरा को प्रमोट करना। तीसरा उनका सबसे बड़ा टारगेट था भारतीय स्टूडेंट्स का।
और फिर उसके बाद मैंने जो सबसे बड़ी उसकी मैं साथ सपोर्टिंग आर्गुमेंट ये दूंगा कि आप ये देखें कि UPI is related to the उनकी करेंसी के साथ अटैच है। रशिया से उन्होंने तेल लिया है, अपनी करेंसी में लिया। फिर उसके बाद उन्होंने यूएई के साथ डील साइन की है, अपनी करेंसी में की। उन्होंने नारा लगाया है कि एफल टावर पे इस वक्त सबसे ज्यादा भारतीय जा रहे हैं, वो अपने UPI के साथ अपना टिकट खरीद सके। लेकिन इसके पीछे एक चीज है, सिर्फ एक चीज है, नेशनलिज्म है। उसके पीछे प्राइड है चीमा साहब। मोदी साहब के बच्चे लंदन में नहीं है, उनकी कोई ख्वाहिश नहीं है कि टोरंटो के अंदर अपने बच्चे को पीआर लेकर देनी, उनकी कोई ख्वाहिश नहीं है कि दुबई के अंदर उनके विलास बने, उनकी कोई ख्वाहिश नहीं। मेरा ये क्वेश्चन मार्क होगा इसको इस पे अगले सब्जेक्ट पे जाने के। मैं अपने बच्चे जो इस वक्त आवारा बच्चे ट्विटर बना के उर्दू पे सारा दिन खेलते हैं, मेरी रिक्वेस्ट होगी गूगल करें बच्चों, गूगल करो, देखो भारतीय कितने एक्स वजीर आजम जो हैं, पुराने वजीर आजम, वो लंदन में सेटल हैं, टोरंटो में हैं, दुबई में कहाँ है, उनके जर्नैल कहाँ सेटल है, कोशिश करो ढूंढने की। उनके रिटायर्ड जजेस किस किस मुल्क के अंदर छुप के बैठे हैं, देखो जरा जाके, कोशिश करो।
हम्म।
अगर अपने आप को कंपीट करना चाहते हो आप इस रीजन के अंदर, जो कि मैं नहीं समझता कि आपके पास सलाहियत है इस, तो UPI या जिस तरह देखें, चंद्रयान देखें, आप कुछ भी देखें, उसके पीछे सिर्फ वाहिद एक चीज है, नेशनलिज्म, प्राइड, हिंदू प्राइड। कल मुझसे किसी ने कहा कि आप मोदी भगत हैं, मैंने कहा यार मैं मोदी भगत नहीं हूं, मैं नेशनलिज्म भगत हूं। मुझे मोदी साहब की चीजें, मैं मेरा मोदी साहब के साथ क्या लेना देना, वो अपने मुल्क के अंदर है। हाँ, ये एक बात है, बहैसियत स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, जो उन्होंने नेशनलिज्म की जो तारीख रकम की है, दैट इज क्वाइट इंप्रेसिव। और मैं समझता हूं, मेरी ये दुआ है कि जो मेरे मुल्क के लौंडे लपाड़े हैं उनको भी कोई ऐसा लीडर मिले जो उनको नेशनलिज्म, जो उनको प्राइड बताए, जो आज डिफाइन करे कि पाकिस्तान का मतलब क्या है। ये जो मजहबी जुनूनियत है ये अब आपके सर चढ़ के बोल रही है। जो फसलें आपने अफगान जंग के लिए डॉलरों के, के लिए लगाई थी, आज वो सर चढ़ के बोल रही हैं। वो अब गेट चूमती हैं, वो कहती हैं जज बशीर जज जो है उसको जिन पड़ गया पीरनी का। वो अब फसलें तैयार है। वो कहते हैं सियासत नहीं है, जिहाद है, हम पैदा जिहाद है, खुलफा राशिदीन का दौर होना चाहिए। वो फसलें अब तैयार हो चुकी हैं।
से आपको अंदाजा हो गया होगा कि धीरे-धीरे ही सही, लेकिन भारत जो है वो दुनिया के नक्शे पर अपने कदम की छाप जो है वो छोड़ता जा रहा है। देखिए, ये कोई छोटी-मोटी बात नहीं है कि भाई इतने देशों में UPI को लेकर काम चालू हो चुका है, UPI वहां पर, अ, शुरू हो चुका है और भी कई देश जो हैं वो इस लिस्ट में जुड़ने वाले हैं।
तो जब भी कोई भारतीय ये सुनता होगा कि अरे देखो हमारा बनाया सिस्टम फ्रांस यूज कर रहा है जी, सिंगापुर यूज कर रहा है जी, जापान यूज करेगा जी, श्रीलंका में यूज होने लगा, आप सोचो इससे सहूलियत कितनी बढ़ेगी। एज ए इंडियन जब मैं इन 20-21 देशों में जाऊंगा जहां पर UPI मेरा चल रहा है, तो मुझे इतनी चिंता नहीं होगी ना, मुझे ये फिक्र नहीं लगेगी कि यार पेमेंट कैसे करूंगा, क्या करूंगा। और इजी है, भागदौड़ नहीं करनी मुझे उसके लिए। अपना निकाला UPI का स्कैनर दिया, पे किया, बैंक अकाउंट में सीधे डायरेक्टली पे किया। और इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि एक तो भारत का नाम ऊंचा हो रहा है, दूसरा ये कि भारतीयों की संख्या बढ़ेगी। जब उनको पता है कि जाएंगे तो दिक्कत नहीं है, पैसे की दिक्कत नहीं है यार, इजीली पहुंच जाएंगे, दे देंगे, कर देंगे, सहूलियत मिल रही है, सुविधा मिल रही है। प्लस उस देश के लोगों को भी ये जानकारी मिलेगी कि यार ये कैसा सिस्टम है, कितना ईजी है जो भारत ने करके दिखाया है, और इससे बहुत बचत होती है। नोट छापने की दिक्कत, उनको स्टोर करने की दिक्कत, उनकी ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत, उनकी सेफ्टी, सिक्योरिटी, ये वो फलां ठिकाना, इन सबको काट दिया डिजिटल पेमेंट सिस्टम। ना फिजिकल नोट मुझे कैरी करके ले जाने हैं, ना मुझे उसको ट्रांसपोर्ट करना है, ना मुझे उसको स्टोर करके रखना है। साथ ही साथ इसकी ट्रैकिंग है, आप ट्रैक कर सकते हो कि किसके अकाउंट से निकलकर किसके अकाउंट में गए हैं, किसने किसको कितने कब कहां कैसे पैसे दिए हैं। तो ब्लैक मनी से भी आप इसमें लड़ाई लड़ रहे हो, प्लस पैसे बचा रहे हो। तो टेक्नोलॉजी ने आपकी जिंदगी को इजी कर दिया है। और जेफ बेजोस ने कहा था ना, ये जो सदी है इक्कीसवीं, ये भारत की सदी है, सेंचुरी ऑफ इंडिया है।